तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितेश और स्वागत है फिर से एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी aadhar card है और आपके aadhar card के साथ आपका mobile number लिंक नहीं है, या दोस्तों आपके aadhar card के साथ ईमेल आईडी लिंक नहीं है, तो दोस्तों online घर बैठे किस प्रकार से आप अपने aadhar card के साथ mobile number को लिंक कर सकते हैं या ईमेल आईडी को लिंक कर सकते हैं, बिना अपॉइंटमेंट बुक किए, बिना आधार सेंटर जाए घर बैठे online किस प्रकार से लिंक कर सकते हैं, इस वीडियो में online प्रोसेस में आपको बताने वाला हूँ। कहीं पर भी आपको जाने की जरूरत नहीं है, घर बैठे बस आपको अपने मोबाइल फ़ोन से आप अपने aadhar card के साथ mobile number को लिंक कर सकते हैं। इसलिए आप इस वीडियो को बिना स्किप के शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें, क्योंकि एकदम नया प्रोसेस है और आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है अगर आपके aadhar card के साथ आपका mobile number लिंक नहीं है तो। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हर बार की तरह इस बार भी मैं आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर दे, जिससे हम ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते रहते हैं जो आप सभी दोस्तों के लिए यूजफुल हो सकते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो दोस्तों aadhar card me mobile number को लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप या मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसा कि मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। जैसा कि स्पेलिंग देख सकते हो, जैसे ही आप टाइप करके सर्च पे आप क्लिक कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का यहाँ पे ऑफिशियल पोर्टल दिखने लग जाएंगे। तो सबसे पहले आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का ऑफिशियल पोर्टल यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन शो होने लग जाएंगे सर्विस रिक्वेस्ट का। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपके सामने नॉन आईपीपीबी कस्टमर्स का एक ऑप्शन दिखने लग जाएगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने जैसा कि देख सकते हो नॉन आईपीपीबी कस्टमर का यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिखने लग जाएंगे। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट सर्विस रिक्वेस्ट फॉर्म वाले पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फर्स्ट वाले पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस शो होने लग जाएंगे। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का फॉर्म ओपन हो जाता है। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे सर्विसेज दिए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपने aadhar card के साथ mobile number को लिंक करना है या अपडेट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, जैसा कि देख सकते हो आधार मोबाइल अपडेट का यहाँ पे एक ऑप्शन शो होने लग जाता है। तो सबसे पहले आपको इस पर टिकट लगा देना है। जैसे ही यहाँ पे आप टिक लगा देंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल अपडेट के साथ अगर आपका कोई छोटा सा बच्चा है, अगर उसका आप नया aadhar card बनवाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे चाइल्ड आधार एनरोलमेंट पे आपको क्लिक कर देना है।
और दोस्तों इस प्रकार से आप दोनों काम एक ही साथ करवा सकते हैं। अगर दोस्तों आपको सिर्फ अपने aadhar card ke sath आपका mobile number या ईमेल आईडी को ही लिंक करना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना होगा, चाइल्ड आधार वाले को ऑप्शन को हटा देना है, ओनली आधार मोबाइल अपडेट को ही सिलेक्ट रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने चूज एन ऑप्शन का ऑप्शन आ जाता है, तो सबसे पहले आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके नाम के आगे क्या लगाना है यहाँ पे आप देख लेंगे। अगर ऐसे ही अदर यहाँ पे दिया गया है तो आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है आपको। तो चलिए यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम को टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लास्ट नेम को टाइप कर देना है और यहाँ पे आपको अपना mobile number को टाइप कर देना है। ध्यान रहे दोस्तों यहाँ पे आप जो भी mobile number को लिंक करना चाहते हैं उसी mobile number को यहाँ पे आपको एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी को भी टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करके मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले उसके बाद यहाँ पे आपके सामने एड्रेस फर्स्ट लाइन का एक ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फर्स्ट लाइन को टाइप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस सेकंड लाइन को भी आपको फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड टाइप कर देना है, जो भी आपका एरिया का पिन कोड है। तो दोस्तों यहाँ पे समझने वाली बात है, चलिए यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आप अपना एरिया का पिन कोड टाइप करते हैं, जैसे कि मैं टाइप कर लेता हूँ, तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैं अपना पिन कोड टाइप कर लिया, मैं अपना एरिया का। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन शो होने लग जाएंगे, चूज एन ऑप्शन, यानी कि दोस्तों नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस का यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आ जाता है, तो उसके नीचे वाले पे आपको क्लिक कर देना है कुछ इस प्रकार से। अगर दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार का चूज एन ऑप्शन का ऑप्शन आ जाता है तो दोस्तों समझ जाइएगा आप घर बैठे ही आप अपने aadhar card me mobile number को लिंक नहीं कर सकते। अगर दोस्तों आपके सामने आपके एरिया का नियर बाई पोस्ट ऑफिस यहाँ पे शो होने लग जाता है तो दोस्तों आप घर बैठे ही online आप खुद से ही अपना mobile number को aadhar card ke sath लिंक कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो नीचे शो हो रहा होगा तो नियर बाई आपको पोस्ट ऑफिस को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे सामने शो नहीं हो रहा है, तो चलिए मैं आपको आगे का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे कुछ बेसिक डिटेल मांगा जाता है, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना बेसिक डिटेल को फिल कर लेना है, जैसे कि state, sub division, division, circle, कुछ इस प्रकार से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे आपको टाइप करना होगा आधार मोबाइल अपडेट। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आधार मोबाइल अपडेट टाइप कर देंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे मैंडेटरी डिस्क्लेमर आपके सामने शो होने लग जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको टिक आउट कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप टिक लगा देंगे उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपके सामने एक कैप्चर शो होने लग जाएंगे। तो सबसे पहले इस कैप्चर को आपको इस वाले बॉक्स में टाइप कर देना है। अगर ये कैप्चर आपको समझ में नहीं आता तो यहाँ पे रिफ्रेश भी कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों ये सारा डिटेल को आप फिल करके उसके बाद जैसे ही आप दोस्तों यहाँ पे सबमिट पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक रेफरेंस आईडी जनरेट हो जाएंगे और आपके स्क्रीन पे शो होने लग जाएंगे, तो आप उसका एक स्क्रीनशॉट लेकर रख लेंगे। उसके बाद दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के जो भी स्टाफ होंगे, जो भी आपने एड्रेस को टाइप किया है दोस्तों, आपके एड्रेस पे जाकर और आपका घर बैठे ही आपका aadhar card me mobile number को लिंक कर देंगे। कुछ इस प्रकार का नया प्रोसेस था जो मैंने आप सभी दोस्तों के साथ शेयर किया। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आप सभी दोस्तों के लिए काफ़ी यूजफुल रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को भी ऑल पे प्रेस जरूर करें।